सो, नमस्कार दोस्तों, मैं रविराज गोस्वामी और आप देख रहे हैं UPDATE star. स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि ऐसे cybercrime वाले नए नए तरीके से आपको ठगने की कोशिश करते हैं, जिसके द्वारा क्या होता है दोस्तों कि हम ठगे जाते हैं और हम ये सोचते हैं कि हम नहीं ठगे जाएंगे, बट क्या होता है कि आगे हमारे साथ ये हो जाता है, तब हमें मालूम चलता है कि हमारे साथ ये क्या हो गया। दोस्तों ऐसे ही कुछ एडवाइजरी हमेशा जो RBI जो हमारे Reserve Bank of India उसके द्वारा हमेशा guidance jari Kiya जाता है। दोस्तों इस बार भी कुछ guidance देखने के लिए मिला है, because क्या दोस्तों हमेशा cybercrime वाले नए नए तरीके अपनाते हैं। जैसे ही RBI को इसका भनक लगता है कि हाँ हमारे यहाँ ये ऐसा कंडीशन चल रहा है, तो उसके लिए guidance jari Kiya जाता है ताकि जो भी customer हो वो सुरक्षित रहे। दोस्तों तो इस video को आप पूरा देखिएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि video काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। इस video में आपको सीखने के लिए मिलेगा कि कैसे नए तरीके से जो cybercrime वाले हैं आपको ठगने की कोशिश कर रहे हैं और आपको कैसे उससे बचना है। दोनों तरीके मैं इसमें बताऊंगा दोस्तों, तो video को जारी करते हैं। तो आगे बात करते हैं जो RBI का रिस्क मैनेजमेंट डिपार्टमेंट होता है उसके द्वारा कुछ guidance jari Kiya गया है। तो बात करते हैं कौन कौन से guidance जारी किए गए हैं और कौन कौन से नए तरीके अपना रहे हैं cybercrime वाले। तो दोस्तों नंबर वन पे आता है कि जैसे कि मान लो कि हम गूगल पे गए और वहाँ पे हमने टाइप किया है customer care number of State Bank of India. दोस्तों ऐसा नंबर टाइप करते हैं customer केयर किसी भी बैंक का या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का हम वहाँ पे नेम डालते हैं और उसका toll free number या customer केयर नंबर ऐसे करके हम टाइप करके वहाँ पे देखते हैं नंबर, क्योंकि हमें ज़रूरत होता है, रिक्वायरमेंट होता है उस चीज़ का, हमें customer केयर से कॉन्टैक्ट करना होता है। दोस्तों वहाँ पे जो टॉप में नंबर शो होता है हम उस पर कॉल करते हैं। दोस्तों हमारे साइड से एक बार भी वेरीफाई नहीं किया था, हम बिलीव कर लेते हैं किस पे, गूगल पे, शायद हो सकता है कि गूगल पे जो नंबर डाला गया वो बिल्कुल करेक्ट हो और उस पर हम दोस्तों कॉल कर लेते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा ये दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे नंबर होते हैं जो घोटालेबाजों के द्वारा क्रिएट और ऑपरेट किया जाता है, यानी ये उनके द्वारा वेबसाइट बना करके SBI या किसी फर्जी बैंक के नाम पे, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे जो नंबर शो होता है वो पूरा वेबसाइट के डिटेल्स के साथ नंबर शो नहीं होता है। आप जैसे कि देख सकते होंगे गूगल पे जब आप सर्च करते होंगे ओनली टॉप में नंबर शो करता होगा, या आप उस पर क्लिक करते होंगे तो जो आप वेबसाइट का पहले पूरा डिटेल्स देखने की कोशिश कीजिए कि वेबसाइट अगर SBI या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का ऑफिशियल वेबसाइट से, तो आप उस पर बिलीव कर सकते हो। सेकंड नंबर पर बात करते हैं कि सेकंड नंबर वाले कौन से तरीके अपना रहे हैं cybercrime वाले। दोस्तों सेकंड नंबर में क्या होता है कि मैं बता दूं आपको कि customer जो cybercrime वाले हैं वो अब वो नए तरीके इस तरह से अपना रहे हैं कि दोस्तों क्या करते हैं, जैसे customer की toll free number मान लो कि एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ one eight double zero four two five three eight double zero हो गया, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे ना, इसमें वन एक नंबर चेंज कर देंगे किसी सॉफ्टवेयर के द्वारा, चाहे कैसे भी इस नंबर के डिफरेंट में ओनली एक नंबर चेंज होगा दोस्तों। जैसे मान लो कि one eight double zero four two five और थ्री सिक्स डबल जीरो कर देंगे, ठीक है। आज और उस नंबर से क्या करेंगे, ट्रू कॉलर या किसी भी वेबसाइट पे जाकर के उसका नंबर नेम चेंज कर देंगे और किसी बैंक का नाम रख देंगे वहाँ पे। दोस्तों उस नंबर से जब आपके पास कॉल आएगा तो आप सोचोगे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या किसी कोटक महिंद्रा बैंक या किसी और बैंक से कॉल आ रहा है, लेकिन दोस्तों रियल में क्या होता है कि उस नंबर में एक एक जो डिजिट होता है वो चेंज किया होता है जिस पे आप केयर नहीं करते हो। जैसे मान लो कि आपके बैंक के toll free number में लास्ट में थ्री सिक्स डबल जीरो है या थ्री एट डबल जीरो है, तो उसको three three two double zero कर देंगे। आप उस पर मतलब कि केयर नहीं करोगे और अपना पूरा डिटेल्स आप उसको बता देते हैं। दोस्तों ऐसा कभी नहीं करना है कि अगर आपके पास कहीं से भी टोल फ्री नंबर पे कॉल आता है, कैसे भी नंबर से कॉल आता है, आप बोलो कि मैं डायरेक्ट डायरेक्ट बैंक में कांटेक्ट करूंगा। कई बार दोस्तों क्या होता है कि वो कॉल करते हैं आपको और आपने पूरी अपनी डिटेल्स उनको बता दिया और बाद में मालूम चलता है कि आपका पूरा अकाउंट खाली हो गया। दोस्तों ऐसा कभी नहीं करना है कि अगर बैंक का नाम भी लिखा हो, उस नंबर से कॉल भी आए तो आपको पूरा पहले नंबर कंफर्म करना है। अगर आप नंबर कंफर्म नहीं कर पा रहे, थोड़ा सा भी अगर आपको डाउट होता है, ऐसे तो कोई भी अपनी कॉन्फिडेंशियल डिटेल्स उन लोगों के साथ शेयर नहीं करना होता है, तो आप उनके साथ कोई नंबर शेयर ना करें तो आप बेस्ट होगा। दोस्तों ये दो नए तरीके अपना रहे थे cybercrime वाले, जिसके लिए दोस्तों RBI के द्वारा एडवाइजरी भी जारी किया गया था। तो दो, दोस्तों दो चीज़ों को आपको केयर करना है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूं एक बार। सबसे फर्स्ट में आप जो गूगल पे नंबर सर्च करते हैं उसको कॉन्फिडेंस के साथ आप वेरीफाई कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि रियल में ये नंबर हो सकता है वहाँ का या है, तो अगर आपको लगता है कि ये नंबर वहाँ का है तो आप उस पर कॉल कीजिए। सेकंड में दोस्तों अगर आप आपके पास कहीं से कॉल आता है या किसी बैंक में आप कॉल करते हैं तो उस नंबर को कन्फर्म करने के बावजूद अगर आपके पास कहीं से कॉल आता है तो उसको भी कन्फर्म कर लीजिए और उसके साथ कोई आपको कॉन्फिडेंशियल डिटेल्स शेयर नहीं करना है, चाहे वो कस्टमर केयर वाले ही क्यों ना हो। आप जाकर डायरेक्ट बैंक में विजिट करोगे, काफ़ी बेस्ट होगा आपके लिए दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि video आप सबको सही लगा होगा। अगर video सही लगा हो तो दोस्तों ऐसे ही video के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।